बंदे मात्रम डेली टैरी न्यूज में आप सभी कास स्वागत है 72 में स्वाधिन्ता दिवस के उपलक्ष में सकारात्मक कार्रेयों का सम्मान समहरो रविबार को 12 अगस्त को NDMC Convention Center नई दिल्ली में होने जा रहा है रामजान की संस्थान, RGS, नई दिल्ली और TJ, APS, KBS के पश्चिम बंगाल के सहयोग से स्वाधिन्ता उससब मनाये जाएगा आपको बता दे के इस उससब में आठ राज्यों के पत्रकार सामिल हो रहे हैं साथ ही इस प्रोग्राम में कई बड़े लोग भी सामिल हो सकते हैं आपको बता दे के इस प्रोग्राम के लिए अपनी अपनी सुपकामनाये कई बड़े लोगों ने वेजी हैं फिल्म सिटी नौइडा की नीव रखने वाले संदीव मारभा अमित आजार और कैलास कुमार मिस्रा जी ने इस प्रोग्राम के लिए अपनी अपनी सुपकामनाये दी सबसे पहले तो मैं आरजे संस्थान के सभी मेमरान को तई दिल से मुबारक बात देता हूँ कि आपने 12 अगस्त को N-D-M-C Convention Hall के अंदर एक बड़ा भवे कारिकरम की जो योजना तैयार की है वो मुझे और मेरे दिल को छू रही है 15 अगस्त के नजदीक आने से शायद एक बड़ा अच्छा मुझे लगता है महौल बनेगा और देश के अंदर एक बहुत बड़ा संदेश जाएगा कि जहां पर पत्रकार लोग मिलकर फिर से एक बार उन सभी लोगों को समानित करने जा रहे हैं जिन पत्रकारों ने साल भर के अंदर देश के प्रती कुछ ऐसी लीला कुछ ऐसे कर्म कह किये हैं कि उन्हें अवार्ड दिये बगएर हम लोग रह नहीं सकते और ऐसे ही समय पे कुछ ऐसे समाज सेवियों को भी समानित किया जा रहा है कि जिन लोगों ने आउट डोग वेजा कर देश के लिए एक ऐसा अच्छा कारे किया है कि जिसकी चर्चा सारे देश में होनी अती बहुत जरूरी है मैं इतना ही कहना चाहता हूँ कि देश से बड़ा प्रेम कोई और नहीं है और देश से बड़ी भक्ती और कोई नहीं है मुझे दो लाइने यार आ रही हैं कि जिस ओर चले हम मस्ती में जुख जाए उदर अंबर भूतल आजाद बतन के वाशिंदे हर गीत हमारा है बाधल विविद प्रांत है अपनी अपनी भाशा के अभिमानी हम लेकिन सबसे पहले दुनिया वालो हिंदोस्तानी हम पंदे मात्रम एंडी एमसी सेंटर कन्वेंशन सेंटर में जनतर मंतर के पास भाई उदय मन्ना जी ने और टीम आरजेस ने मिलके एक कारेकराम रखा जो की परतेक वर्स कारते हैं पिछले वर्स भी 2017 में यह बहुत ही व्रहाद सतर पर हुआ था और तभी प्रण लिया गया था कि हम लोग 2018 में भी इसको इससे भी व्रहाद सतर पर करेंगे और जो की संभव हो सकाय टीम आरजेस के कारण और सैक्लो देश भक्तों के कारा तो एंडीमसी सेंटर में 12 अगस्त को दिन में 12 बजे सैक्लो पत्रकार होँगे और सैक्लो बच्चे स्कूलों के बच्चे होंगे जहां पर उनको सकारात्मक्ता का पाठ पाया जाएगा क्योंकि देश को सकारात्मक बनाने की आज बहुत जरूरत है कहीं न कहीं देश निगेटिव और नकारात्मक होता चला जा रहा है हमें जरूरत है आज और दूसरा मुख्यु देश इसका रिक्रम का ये है कि हम या जो भी आज देश में देश भक्त काम कर रहा है चाहे हो भग तो ऐसे ही पत्रकारों के परिवारों को भी 12 अगस को सम्मानित किया जाएगा क्योंकि हमारे पीछे परिवारों का भी एक करांतिकारी रोल होता है तो इस कारेकर्ण का मुख्यू देश टीम आरजेस ने इसको रखा हुआ है और जो भी पत्रकार हैं, जो भी उन पत्रकारों के परिवार हैं, या मैं अपने परिवार सिंग के साथ इहां खुद आया हुआ हुआ हूँ, तो निश्चित रूप से NDMC सेंटर में आप सब पहुंचें, 12 अगस्त को दिन में 12 बजे, क्योंकि ये देश के लिए ही नहीं, हमा लिए भी जोडिया, वंदे मात्रा from so many walks of life join this philanthropic group and this group the only motto of this group is to create great vision about the Indianness for them Indianness is believing the nationhood for them the biggest thing is the patriotic fervor in their mindset they are working for the nations and the best thing is their positiveness they think positive they act positive and there is a sense of togetherness in them there is no difference between the people in the name of gender sex community residents and the states